हेलो एवरीवन, METAMORPHOSIS में फिर से स्वागत करता हूं। और आज का वीडियो होगा हमारा जो कंटिन्यूएशन चल रहा था Adjective के पार्ट्स का। और Adjective आपको पूरा सिखा के जाना है, कुछ नहीं बचना है, इसके बाद कोई क्वेश्चन आपके लिए नहीं बचेगा। तो Adjective के फोर पार्ट हम दे चुके हैं, आज पांचवा पार्ट आपको डिलीवर करता हूं उसके आगे का। और Special Usage की बात चल रही थी तो उसी को आगे बढ़ाते हैं। अभी काफ़ी अच्छे Special Usage हैं, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। जनरली लोग वर्बल और ओरल को नहीं समझते, तो चलिए वर्बल और ओरल को समझने के लिए पहले हम वर्बल को समझें, फिर ओरल को समझेंगे। आपने कभी ये सुना होगा कि कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन के दो टाइप होते हैं, एक वर्बल कम्युनिकेशन, एक नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। शॉर्ट में बता रहा हूँ, वर्बल कम्युनिकेशन वो जहाँ शब्द यूज होते हैं। Verbal communication is pertaining to words, जहाँ शब्द यूज हुए वो वर्बल कम्युनिकेशन है। एंड नॉन वर्बल कम्युनिकेशन ऐसा भी एक कम्युनिकेशन होता है जहां हम शब्द यूज नहीं करते। क्या बात कर रहे हैं सर, ऐसा कैसे हो सकता है? Yes, if I am using my facial expression, if I am using my hands, waving my hands, if I am just using symbols to communicate, तो वो होता है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। जैसे आप जाते हैं पहाड़ों में तो आपको एक एरो दिखता है लेफ्ट को लगा हुआ, तो कभी उस एरो ने रोड में आके आपसे कहा है क्या, भाई साहब थोड़ा लेफ्ट को लेना? हुआ था क्या? ऐसा नहीं होता। लेकिन आप उस एरो से ये समझ जाते हैं कि एरो आपसे कुछ कह रहा है और कह रहा है कि बाएं को मुड़ना है। तो एरो ने कुछ नहीं कहा, कोई शब्द यूज नहीं हुए, फिर भी कुछ कम्युनिकेट हुआ। This is called non verbal communication. Simple फंडा है। Traffic light non verbal communication. लेकिन वर्बल कम्युनिकेशन में हम शब्दों का यूज करते हैं, तो जहां पर भी हम शब्द यूज कर रहे हैं वो वर्बल कम्युनिकेशन है। अब वर्बल और ओरल में क्या डिफरेंस है इसको समझें। हाँ, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा बताऊं क्या, बड़ा इंटरेस्टिंग है। वर्बल कम्युनिकेशन और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में आप जानते हैं सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होता है। लोग सोचते हैं शब्द बोलना काफ़ी है, लेकिन नॉन वर्बल कम्युनिकेशन भरा हुआ है। वो कहता है इसमें पैरा लैंग्वेज है, इसमें बॉडी लैंग्वेज है, इसमें स्पेस लैंग्वेज है, इसमें कलर लैंग्वेज है, ये क्या नहीं है, इसमें सिंबॉलिक लैंग्वेज है। और पैरा लैंग्वेज तो कमाल कर जाती है। कम्युनिकेशन को अगर सीखना है तो पैरा लैंग्वेज को बनाना पड़ेगा ज़बरदस्त। जो बढ़िया एक्टर और एक्ट्रेसेस है पैरा लैंग्वेज के माहिर होते हैं। और पैरा लैंग्वेज वर्ड से रिलेटेड नहीं होती, जो वर्ड के बिना चलती है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। एक आध बढ़िया एग्जाम्पल बता देता हूँ, चलिए Adjective साइड रहा, लेकिन कुछ इंटरेस्टिंग भी सीखना चाहिए इंग्लिश में। देखिए आज बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ आपको बताता हूँ। वर्बल में हम शब्द यूज़ कर रहे हैं, नॉन वर्बल में नहीं कर रहे हैं। तो पैरा लैंग्वेज होती है कि जो शब्द आप यूज़ कर रहे हैं, how do you deliver it, आप उसे कहते कैसे हैं, उसमें तो कोई शब्द नहीं लगेगा कैसे कह रहे हैं, लेकिन शब्द लगेगा जो आप बोल रहे हैं। तो जो आप बोल रहे हैं वो तो हुआ वर्बल कम्युनिकेशन, जैसे बोलेंगे वो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, और वो किसी भी कम्युनिकेटर या ओरेटर को बहुत ज़रूरी है जानना। चलिए मैं बात करता हूँ, आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ पैरा लैंग्वेज कैसे लोग, बढ़िया लोग जो ओरेटर्स होते हैं कैसे यूज़ करते हैं। मैं आपसे कहता हूँ कि मैं आपके सामने कुछ बोलने वाला हूँ और जैसा इंप्रेशन मैं चाहता हूँ एज ए ओरेटर, आप में वैसा ही पड़ेगा। आप अपने दिमाग को कितना ही पकड़ के रखो, कंट्रोल कर लो आप अपने दिमाग को, चैलेंज है। तो तीन पैरा लैंग्वेज यूज़ करूँगा और उस वो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होती है, और शब्द वर्बल में एक ही सा यूज़ करूँगा तीनों में, मतलब मैं शब्द वही बोलूँगा बार बार, लेकिन मैं नॉन वर्बल का मोड चेंज करूँगा और आप पे पूरा इंप्रेशन अलग होगा। क्या प्रैक्टिकल करें? चलिए एक लाइन सुनाता हूँ आपको। अब क्या गजल लिखूं तुझे देखने के बाद, अब क्या गजल लिखूं तुझे देखने के बाद। ये पैरा लैंग्वेज नंबर वन थी। पैरा लैंग्वेज नंबर टू, अरे अब क्या गजल लिखूं तुझे देखने के बाद। पैरा लैंग्वेज नंबर थ्री, अब क्या गजल लिखूं तुझे देखने के बाद। ये तीन पैरा लैंग्वेज थी और तीनों में मैंने एक ही वर्बल कम्युनिकेशन यूज किया, लेकिन नॉन वर्बल चेंज कर दिया, तीनों पैरा लैंग्वेज चेंज कर दी। तो पहली बार जब मैंने कहा अब क्या गजल लिखूं तुझे देखने के बाद, तो ये फुल ऑफ इमोशन और वार्मथ है। और दूसरे में जब मैंने कहा अब क्या गजल लिखूं तुझे देखने के बाद, तो वो है गुस्से में कही हुई चीज, सबको समझ में आ रहा है कि गुस्सा हो गया, इतना मूड खराब हो गया, अब क्या गजल लिखूं इस पर। और तीसरे में अब क्या गजल लिखूं तुझे देखने के बाद, मतलब अब एक तो तुम्हें देख लिया इतना मूड खराब हो गया, उसके बाद गजल लिखने का एहसान भी करना पड़ेगा क्या। तो ये है वर्बल कम्युनिकेशन को पैरा लैंग्वेज कैसे इम्पैक्ट करती है। तो नॉन वर्बल भी कितना ज़बरदस्त होगा आपने देखा। तो ये कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज थी, कभी हम इस बारे में बात करेंगे। ये कम्युनिकेशन के लेक्चर्स थे जो हम देते हैं इधर उधर कॉरपोरेट और मोटिवेशन में, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। ये तो मैंने एक हल्का सा झलक दिखाई कि कुछ चीज़ें हमें एक्सपोज करती हैं कुछ बढ़िया चीज़ों के लिए। मैं क्लासरूम में कैसे हम कर सकते हैं, टीचर कैसे कर सकते हैं, उसमें भी आपको कभी एक बढ़िया वो तरीका सिखा सकता हूँ। और कई तरीके इनोवेटिव हमारे पास हैं पेडागोजी में। तो चलते हैं हम फिर से वर्बल और ओरल में। तो जब शब्द यूज़ करते हैं तो वर्बल, तो अब आप बताइए यहाँ सबसे बड़ी जो Error आती है एग्जाम में वो आती है कि my teacher gave me a verbal test.
तो पहली बात, लोग सोचते हैं कि वर्बल टेस्ट और ये सब इसमें कोई गलती नहीं है, ठीक है। तो गलती है क्योंकि अब आप मुझे एक बात बताइए, जब भी आपको कोई टेस्ट मिला है आपके स्कूल्स में या कहीं पर भी, उसमें कहीं पर आपके टीचर ने ये कहा कि मैं तुम्हारा वर्बल टेस्ट लूंगा, वो तो कहता था तुम्हारा टेस्ट लूंगा। क्यों? क्योंकि टेस्ट बाय डिफॉल्ट वर्बल होता है। टेस्ट लेगा, पेपर लेगा तो उसमें शब्द होंगे ही होंगे, शब्दों से ही कम्युनिकेट होगा। तो टेस्ट तभी हो सकता है जब शब्द हो सकते हैं। तो हम सुपरफ्लुअस नहीं बनाते उसे कि मैं वर्बल टेस्ट लूंगा। लेकिन जिस दिन टीचर ने मौखिक कुछ लेना होगा उस दिन जरूर बोला होगा कि तुम्हारा ओरल टेस्ट होगा। तो वहां पर स्पेसिफाई करना था टेस्ट को कि वो शब्दों वाला, जो लिखने वाला शब्दों वाला है वो नहीं है, बल्कि ओरल का मतलब है which is uttered through mouth, जो मुंह से बोला जाए। तो वर्बल में शब्द कम्युनिकेट करते हैं और यहाँ मुंह से बोलना जरूरी होता है ओरल में। तो जब भी हम कहेंगे my teacher gave me a verbal test, वो निहायत ही गलत सेंटेंस होगा क्योंकि वो सिर्फ टेस्ट होना चाहिए। लेकिन अगर वहां स्पेसिफाई किया गया है कि वो वर्बल टेस्ट लिया, तो वर्बल ना होके वहां पर होना चाहिए oral test. My teacher gave me और my teacher gave me an oral test. तो ये है ओरल टेस्ट, ओरल और वर्बल में जो डिफरेंस होता है। अब हम आपको ले चलते हैं दूसरे यूसेज में, क्योंकि यहाँ टाइम की कमी होती है तो हमें जल्दी जल्दी आगे बढ़ना होता है, नहीं तो अभी ओरल वर्बल में बहुत लंबी बात चलती। अब हम चलते हैं नेक्स्ट में कि एक और डिफरेंस है बहुत शानदार, वो है सिक वर्सेस इल। सिकनेस क्या है और इलनेस क्या है। हम तो जो मर्जी आए लगा देते हैं sir, sick, I am sick, I am ill, sir इसमें फर्क क्या पड़ता है? लेकिन फर्क तो पड़ता है भाई। फर्क क्या पड़ता है देखिए, सिक होता है slightly disposed from the normal condition. मान लिया आप बहुत देर से ही कोई चीज सुन रहे हैं और आप बोर हो गए, तो आप नॉर्मल कंडीशन से थोड़ा अलग हट गए और आपको इंटरेस्ट खत्म हो गया, तो आप कहेंगे आई एम फीलिंग सिक। इसलिए आपने देखा होगा कि जब नॉर्मल से आपकी लाइफ जो ट्रैक से हट जाती है तो आप कहते हैं ओह now I am becoming sick of this. ठीक है, रोज वही स्केड्यूल है आपकी लाइफ का, तो आप कहेंगे I am, I have become sick of this all. ठीक है, क्योंकि स्लाइटली नॉर्मल से आप इंडिस्पोज ना डिस्पोज फील कर रहे हैं। तो जब आप, मान लिया कोई बोरिंग चीज देख रहे हैं, ओ I have become sick of it, now I am going to leave this room, alright, तो ये सिकनेस है। लेकिन इल है वाकई आप जब फिजिकली वीक हैं और फिजिकली आपको रेस्ट की जरूरत है और आपको ट्रीटमेंट की जरूरत है, यू आर इल।
तो इल एक बीमार होने की निशानी है। सिक, आप सिक थोड़ी देर के लिए हो सकते हैं, किसी चीज से बोर होके भी हो सकते हैं, मोनोटोनी से हो सकते हैं। तो sickness is entirely different thing, और illness, uh, actually tells the physical unrest, जो फिजिकली आप वीक हो जाते हैं और जहां आपको ट्रीटमेंट की जरूरत होती है। तो there is a difference between ill and sick. अब हम बात करते हैं और इंग्लिश यूसेजेस में एक बहुत शानदार है, एक है L A T T R later, एक है L A T R letter, और एक है L A T S T latest, और एक है L A S T last. Last तो आपको आता होगा, ठीक है, क्योंकि आप ये डायलॉग सुनते आ रहे होगे कि मेरा नाम यार लिस्ट में लास्ट से पहला है, तो इतना तो आप समझ गए होगे लिस्ट में लास्ट क्या होता है। तो लास्ट सीक्वेंस में जो अंतिम है वो लास्ट है, ये सबको पता है। तो बचे तीन, later L A T R, L A double T R और लेटेस्ट। तो पहले एल ए टी आर की बात करते हैं और इसमें भी लोगों को कंफ्यूजन है, ठीक है। देखिए, अगर कोई इसमें संदर्भ काम करता है, अगर आप टाइम के संदर्भ में किसी को बाद में दिखाना चाहते हैं, ठीक है, तो उसको लेटर कहा जाता है, एल ए टी आर। यहां संदर्भ टाइम का है, जैसे I reached there at nine P M and my brother came later. तो मैं नौ बजे वहां पहुंचा और मेरा भाई उसके बाद आया। टाइम के रेफरेंस में हम बात कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही हम रेफरेंस में बात करें कि मान लिया दो लोग हैं और उनके क्रम के रेफरेंस में बात करना है कि इसके बाद ये, तो L A double T R आएगा लेटर। ऑलराइट, जैसे अगर मैं कहूं कि, अ, Ram and Shyam both came to my home, ठीक है, but the latter has shown a great sense of civility. अब यहां पर लेटर जो है वो राम और श्याम में जिसका जिक्र बाद में आ रहा है सीक्वेंस में, उसके बारे में, यानी राम और श्याम दोनों मेरे घर आई, लेकिन श्याम ने बड़ी सभ्यता का परिचय दिया, तो श्याम दूसरे नंबर का था। तो सीक्वेंस में जो बाद वाला होता है उसके लिए हम लेटर यूज करते हैं L A double T R, ठीक है। तो ये दोनों डिफरेंस को आप बिल्कुल क्लियरली समझे। और तीसरा तो माशाअल्लाह आपको पता ही है, लेटेस्ट फैशन क्या चल रहा है यार आजकल, लेटेस्ट ट्रेंड क्या चल रहा है, लेटेस्ट मूवी कौन सी चल रही है। तो लेटेस्ट वो होता है जो रीसेंट होता है, मोस्ट रीसेंट, ठीक है, जो सबसे नजदीक में होता है, जो सबसे नया होता है, वो लेटेस्ट होता है। तो लेटेस्ट का मतलब है मोस्ट रीसेंट। आप लेटेस्ट कहाँ यूज करते हैं? लेटेस्ट फैशन, लेटेस्ट ट्रेंड, ठीक है, और लेटेस्ट स्टाइल्स। और एक जगह एक बड़ा अच्छा Error आता है कि what is the last news of today, तो ये हमेशा गलत होता है, न्यूज कभी भी लास्ट नहीं होती। What is the latest news of today.
इसको भी याद रखिएगा, ये Error बहुत आता है। तो लेटेस्ट बिल्कुल मोस्ट रिसेंट होता है, और लास्ट तो आपको पता है किसी सीक्वेंस में जो अंतिम होता है वो लास्ट होता है। तो इस तरीके से आप Adjective के Special Usages में ये चीज़ों को आप जानिए, जितने भी हमने पहले दिए हैं वो प्लस ये, इन सबको आप अगर करते जाएंगे तो आपकी कोई भी Adjective की ऐसी Error नहीं होगी जो आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो आई होप कि आपको ये सारे Special Usages आप क्लियर हैं। तो हमने शुरुआत से Adjective के फंडामेंटल कंसेप्ट की बात की, फिर कंपैरेटिव डिग्रीज के स्पेशल रूल्स की बात की, फिर Special Usages की बात की, और आज जाके हम ये कह सकते हैं कि Adjective के सारे फंडामेंटल्स हमने मोस्ट ऑफ 99% ले लिए हैं। अब हम Adjective को छोड़ देंगे क्या? नहीं, METAMORPHOSIS में इतनी आसानी से तो नहीं छोड़ते। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम ड्रिल करेंगे अपनी नॉलेज को। तो अगली वीडियो में अब मैं सारे उठा के लाऊंगा Errors, और Errors में इन रूल्स को कैसे अप्लाई किया जाता है उसको हम ड्रिल करेंगे, एंड विद यू ऑल, और आप ही के साथ ये सब होगा और आप ही के सहयोग से ही जो है मैं ये चैनल चला रहा हूँ, ये आप ही का है और आप जब चाहे मुझसे बात कर सकते हैं, कोई कंफ्यूजन डिस्कस कर सकते हैं। बस आप लोग अपना सपोर्ट यूं ही बरसाते रहिए, प्यार यूं ही बरसाते रहिए और मुझे ऐसे ही इंस्पायर करते रहिए आपके लिए कुछ करने को। Thank you very much for this video and your time. Thanks.